dictation स्टार्ट होगा पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय, तेरह नवंबर 2017 के पश्चात यह अपील तारीख 31 जनवरी 2018 को फाइल की गई है और वह भी दो मास से अधिक की अवधि के पश्चात। तथापि एक वर्ष उनतीस दिनों के विलंब के लिए आवेदन में कोई समुचित कारण उल्लिखित नहीं किया गया है। अपीलार्थी ने अपील फाइल करने के समय अवधि गुजरने के पश्चात अर्थात ग्यारह मास के पश्चात सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश नौ नियम तेरह के अधीन एक आवेदन फाइल किया था। इसलिए अपीलार्थी अपील फाइल करने की अवधि के पर्यवसान के पश्चात संस्थित उक्त कार्यवाहियों का कोई फायदा पाने का हकदार नहीं है। विशेषतया वर्तमान मामले के तथ्यों और परिस्थितियों में वर्तमान मामले में अपीलार्थी उपस्थित हुआ था और उसने अपना लिखित कथन फाइल किया था और इसके पश्चात वह जानबूझकर कार्यवाहियों में हाजिर नहीं हुआ। अपीलार्थी यह प्रकट करने में विफल रहा है कि कब और किस प्रकार उसे आदेशों के बारे में पता चला। इस तथ्य से यह भी उपदर्शित होता है कि अपीलार्थी को कार्यवाहियों और उनमें पारित आदेशों की पूर्ण जानकारी थी और उसने विलंब के लिए कोई संतोषजनक स्पष्टीकरण नहीं दिया है। इस तथ्य से यह भी स्पष्ट होता है कि अपीलार्थी के विद्वान काउंसेल ने अनुपूरक शपथ पत्र के लिए समय लेने के पश्चात शपथ पत्र फाइल करने से इनकार कर दिया। उच्चतम न्यायालय ने मणि देवराज शाह बनाम नगर निगम वाले मामले में इस प्रकार अभिनिर्धारित किया है, इस बात पर बल दिए जाने की आवश्यकता है कि परिसीमा अधिनियम की धारा पाँच और अन्य समान कानूनों के अधीन शक्ति के प्रयोग में एक उदारतापूर्ण और न्यायपूर्ण मत लिए जाने की आवश्यकता है।
तथापि न्यायालय इस तथ्य की भी अनदेखी नहीं कर सकते कि सफल मुकदमेदार ने आक्षेपाधीन निर्णय के आधार पर कतिपय अधिकार अर्जित कर लिए हैं और मुकदमेदारी के विभिन्न प्रक्रमों पर खर्चों के अतिरिक्त अत्यधिक समय भी लगा है। वर्तमान मामले की तथ्यात्मक स्थिति में पर्याप्त कारण पद का क्या अर्थ लगाया जाएगा, यह बात विस्तृत रूप से स्पष्टीकरण की स्वाभाविक प्रकृति पर निर्भर होगी। यदि न्यायालय यह पाता है कि आवेदक की ओर से कोई असावधानी नहीं बरती गई है और विलंब के लिए उपदर्शित कारण में कोई स्वाभाविक कमी नहीं है, तब वह विलंब को माफ कर सकता है। इसके प्रतिकूल यदि आवेदक द्वारा दिया गया स्पष्टीकरण बनावटी पाया जाता है या वह अपने हित की कार्यवाहियों में आरंभ से ही असावधान पाया जाता है तो विलंब को माफ करने के लिए अधिकारिता का वैधानिक प्रयोग होगा। समाप्त।